दिखाएँ और बताएँ। यहाँ मुख्य चरण दिए गए हैं। फोटोशॉप ओपन करना, फ़ाइल के विवरण भरकर नई फ़ाइल क्रिएट करना, रिज़ॉल्यूशन को समझना, बैकग्राउंड कंटेंट और इमेज का साइज़ चुनना, सिलेक्शन टूल्स का उपयोग सीखना। फोटोशॉप ओपन करने के लिए स्टार्ट पर जाएँ और प्रोग्राम्स की सूची में से एडोब फोटोशॉप के अपने संस्करण पर क्लिक करें। मेरे पास एडोब फोटोशॉप CS3 है। हो सकता है कि आप इंटरफेस को पहचानने लगे हों। आइए नई फ़ाइल क्रिएट करने से शुरुआत करें। सबसे ऊपर मेन मेनू पर जाएँ, फ़ाइल टैब सिलेक्ट करें और फिर न्यू पर क्लिक करें। डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें हम फ़ाइल के विवरण बताएँगे। यहाँ पर एक नाम डालें। उसके बाद हमें pixels, inches, centimetre, millimetre, points, picas या कॉलम्स इनमें से किसी यूनिट में फ़ाइल की विड्थ और हाइट का साइज़ देना होगा। लेकिन डिफ़ॉल्ट यूनिट पिक्सेल्स या छोटे छोटे वर्ग हैं जो डिजिटल इमेज बनाते हैं। उसके बाद और सबसे महत्वपूर्ण है इमेज का रिजॉल्यूशन। दरअसल रिजॉल्यूशन डिजिटल इमेज के एक इंच में छोटे छोटे वर्गों या पिक्सेल्स की संख्या है। यदि ज़्यादा स्पष्टता की ज़रूरत है तो हायर रिजॉल्यूशन सिलेक्ट करें। प्रिंट की जाने वाली इमेजेस का रिजॉल्यूशन 300 dpi या डॉट्स पर इंच पर सेट होना चाहिए। वेब के लिए बहत्तर DPI वाली इमेजेस पर्याप्त है। अब कलर मोड सिलेक्ट करें। यदि आपको याद होगा तो मैंने समझाया था कि कलर मोड इस बात पर निर्भर करेगा कि फाइनल इमेज किस तरह इस्तेमाल की जाएगी, प्रिंट के लिए या मॉनिटर पर देखने के लिए। सिलेक्ट की गई बहत्तर DPI resolution के लिए कलर मोड RGB हो जाएगा।
है ना? अगला बॉक्स डिफ़ॉल्ट रूप से 8 बिट का होगा और ये लगभग सभी उद्देश्यों की पूर्ति करेगा। और अंतिम बॉक्स बैकग्राउंड कंटेंट है। आपको याद होगा कि हमने देखा था कि लेयर्स क्या है। अब इस बॉक्स में हम खाली लेयर का कलर निर्धारित करते हैं। ये व्हाइट हो सकता है या फिर हमारे द्वारा चुना गया बैकग्राउंड कलर भी हो सकता है या ये पारदर्शक भी हो सकता है। आइए फ़ाइल ओपन करें। अरे, ये तो बहुत छोटी है। कोई बात नहीं, आइए हम दूसरी फ़ाइल ओपन करते हैं। अब विड्थ को 640 पिक्सेल्स पर और हाइट को 480 पिक्सेल्स पर सेट करके ओपन करें। ये हमारा वर्क एरिया है और ये कैनवस है। कैनवस की ये धारणा कागज़ पर की जाने वाली पेंटिंग से आती है। कलाकार वर्क एरिया पर निशान लगाता है और बाकी बचे कैनवस पर एक काम करता है। इस व्हाइट भाग पर हम टूल बॉक्स में से टूल्स लेकर ड्रॉ करेंगे। आइए देखें कि टूल बॉक्स में क्या-क्या है। मेरे कंप्यूटर पर एक रंगीन इमेज है। आइए हम उस पर काम करें। ये हमारी टूल पैलेट है। सिलेक्शन टूल्स के तीन समूह हैं, मार्क्वी टूल, लासो टूल्स और मैजिक वैंड। आइए देखें कि मार्क्वी टूल क्या है। इस बिंदु वाले आयत का इमेज में किसी भी माप का आयत सिलेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। गौर से देखिए, इस एरो का इस्तेमाल करके इसे काट सकते हैं, लेकिन मैं काटना नहीं चाहता, इसलिए इसे अंडू कर देता हूँ। ये एलिप्टिकल सिलेक्शन के लिए है। यदि आप शेप को ड्रैग करते समय शिफ्ट को दबाकर रखते हैं तो वह एक वृत्त बनाएगा। जब पतली लकीर बनानी हो तो सिंगल रो टूल इस्तेमाल किया जाता है। आइए देखें।
अब ये मेरी बैकग्राउंड लेयर है, इसलिए इस पर काम नहीं करना चाहिए। हमें ऑल्ट टैब दबाकर अपनी खाली फ़ाइल पर जाना चाहिए। अब देखें कि सिंगल रो मार्क्वी किस तरह लकीर बनाता है। मेन मेनू में एडिट से स्ट्रोक सिलेक्ट करें और देखें इमेज की पूरी विड्थ में एक आड़ी लकीर बन गई है। अब खड़ी लकीर बनाने के लिए फिर ध्यान से देखें, हम विड्थ को बदलकर तीन पिक्सेल्स कर देते हैं। ये देखिए, ये पूरी हाइट में आ गई है। आइए ऑल्ट टैब दबाकर हम फिर से अपनी इमेज पर जाते हैं और सिलेक्शन टूल्स के अगले समूह में से लासो टूल सिलेक्ट करते हैं। असमान आकार वाले शेप्स के साथ निपटने के लिए सिलेक्शन का स्वतंत्र टूल है। आइए हम एक लड़के का चेहरा ट्रेस करते हैं। लकीर बनती हुई देखें। शुरू से ट्रेस करना जारी रखें और उसके बाद ही माउस छोड़ें। इससे आपके माउस को नियंत्रित करने के कौशल का पता चल जाएगा। आप इस चेहरे की जगह बड़ी आसानी से कोई और चेहरा लगा सकते हैं। अगला है पॉलीगोनल लासो टूल और इसमें माउस की को दबाने की ज़रूरत नहीं होती। कितना आसान है, है ना? लेकिन ये लकीर स्वतंत्र रूप में नहीं है। इसने एक सीधी रेखा बनाई है जो सीधी रेखाओं के साथ बनने वाली शेप्स के लिए बेहतर है। गौर से देखिए, इस टूल में माउस को नियंत्रित करना और सिलेक्शन बंद करना आसान है। मैग्नेटिक लासो टूल इस सिलेक्शन ग्रुप में अंतिम टूल है। यह हाई कंट्रास्ट वाले दो हिस्सों के बीच लकीर बनाता है। देखिए इस तरह।
अगले समूह में टूल है मैजिक वैंड। मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं कि ये सचमुच जादू करता है। गौर से देखिए। जैसे ही आप किसी इमेज पर क्लिक करते हैं, ये मिलते जुलते रंगों वाले पिक्सेल्स का सिलेक्शन करता है, इस तरह। और ये अंतिम सिलेक्शन टूल है क्विक सिलेक्शन टूल। ये चुने गए ब्रश के साइज पर निर्भर करता है, इसलिए हम अच्छी तरह ब्रश चुनें। और प्लस और माइनस की निशानी वाले दो ऑप्शंस देखें। ये या तो सिलेक्शन को बढ़ा देते हैं या घटा देते हैं, इस तरह से। और इस तरह सिलेक्शन टूल्स समाप्त होते हैं। अन्य टूल्स के बारे में अगले कुछ मॉड्यूल्स में सिखाया जाएगा।